आप लोगों को याद होगा कि सर जॉन और june दोनों ही टेडी के ढूंढे गए बंकर के अंदर चले गए थे। वो लोग बंकर में ही लगे हुए एक बोर्ड पर लिखकर अपने बीते हुए और आने वाले दिनों का हिसाब रख रहे थे। एपिसोड की शुरुआत होने तक 25 दिन बीत चुके थे और बंकर खुलने में अभी 340 दिन बाकी थे। सर जॉन अपने रोज के रूटीन में उठते हैं, june के साथ ब्रेकफास्ट करते हैं। सर जॉन बाहर के लोगों से रेडियो पर लगातार कांटेक्ट करने की कोशिश भी कर रहे थे। खाली समय में वो june के साथ मोनोपोली खेला करते थे और कुछ विस्की भी पिया करते थे। बेड पर जाने से पहले दोनों एक दूसरे को गुड बाय कहते थे। 69 डेज तक सर जॉन और june का यही रूटीन चल रहा था। सत्तरवें दिन की बात करते हैं। june और सर जॉन एक बहुत ही तेज आवाज से सोकर उठ जाते हैं। बंकर के अंदर मौजूद एक शेल्फ नीचे गिर चुकी थी। सर जॉन और june को उस शेल्फ के नीचे गिरने से उसके पीछे छिपा हुआ एक होल दिखाई देता है। सर जॉन उस वॉल को तोड़ देते हैं। वो दोनों ही अंदर पहुंच जाते हैं। वो रूम टेडी का टॉर्चर रूम था, जहां पर वो लड़कियों को पकड़कर लेकर आया करता था और फिर उन्हें टॉर्चर करके मार दिया करता था। सर जॉन एक समय टेडी के किए गए मर्डर्स को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे। उन्हें उस जगह को देखकर बहुत ज्यादा आश्चर्य होता है। वो वहां पर लाइट सेट कर देते हैं और फर्दर इन्वेस्टिगेशन करने लग जाते हैं। सर जॉन को टेडी के मर्डर केस के बहुत सारे सवालों का जवाब अभी भी नहीं मिला था। सर जॉन june को बताते हैं कि उन्हें टेडी की लास्ट विक्टिम की बॉडी एंड तक नहीं मिली थी। टेडी की लास्ट विक्टिम का नाम cindy Hawkins था। उन लोगों को तभी दीवारों से अजीब तरह की आवाजें आती हुई सुनाई देती है। june सर जॉन को बाहर आने के लिए कहती है। june अपना खुद का एक हैजमेट सूट तैयार करती है और रेडिएशन से बचने के लिए उसके अंदर सीलेंट लगा देती है। सर जॉन टॉर्चर रूम को देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे। june सर जॉन की बेचैनी को समझ जाती है। june सर जॉन को बताती है कि उनके काउंटडाउन के ओवर होने तक उन लोगों का उस बंकर से बाहर निकलना बहुत ज्यादा डेंजरस है। सर जॉन एक बार फिर से उस टॉर्चर रूम के अंदर जाकर उसे सील करने के लिए वहां पर बोर्ड्स देखने लग जाते हैं। उन्हें उस रूम के अंदर टेडी के लिखे हुए कुछ नोट्स दिखाई देते हैं। सर जॉन उन नोट्स को पढ़ते हैं। सर जॉन इसके बाद june से और विस्की की मांग करते हैं। june सर जॉन को बताती है कि शेल्फ के गिरने के कारण विस्की की सभी बॉटल्स टूट चुकी हैं और अब वहां पर विस्की नहीं है। सर जॉन अल्कोहलिक थे, वो विस्की के बिना परेशान हो जाते हैं। वो एक बार फिर से उठकर टॉर्चर रूम के अंदर चले जाते हैं और वहां जाकर चारों ओर देखने लग जाते हैं। उन्हें वहां पर एक नेकलेस मिलता है जिसके ऊपर सी लिखा हुआ था। सर जॉन समझ जाते हैं कि वो नेकलेस सिंडी का था। तभी वहां की लाइट्स ब्लिंक करने लग जाती है। सर जॉन ये देखकर बहुत ज्यादा डर जाते हैं। वो आकर june को उठाने की कोशिश करते हैं। सर जॉन देखते हैं कि june बहुत गहरी नींद सो रही थी। उन्हें वहां की दीवारों से कुछ अजीब टाइप की आवाजें सुनाई देती है।
सर जॉन को बंकर के बाहर से आती हुई एक औरत की आवाज़ सुनाई देती है। वो तुरंत ही सीढ़ी चढ़कर एग्जिट हैच तक पहुँच जाते हैं। सर जॉन ने हैजमेट सूट पहन लिया था और उन्होंने गैस मास्क भी लगा लिया था। वो तुरंत ही बंकर के बाहर निकल जाते हैं। उन्हें वहाँ पर टेडी का स्केलेटन पड़ा हुआ दिखाई देता है। वहीं पास में उन्हें डेकोटा भी दिखाई देती है, जो कि zombie के रूप में रिएनिमेट हो गई थी। सर जॉन उसके हेड में स्टेप करके उसे मार डालते हैं। सर जॉन को तभी सिंडी का घोस्ट दिखाई देता है। सिंडी का घोस्ट सर जॉन को पकड़ लेता है। june सर जॉन के पीछे पीछे हैच से बाहर निकल जाती है और वो सिंडी को शूट कर देती है। गोली चलने की आवाज़ सुनकर सर जॉन होश में आते हैं। वो देखते हैं कि वो जिसे सिंडी समझ रहे थे वो सिंडी नहीं, एक zombie था। उन लोगों को वहीं पास में तीन आदमी दिखाई देते हैं जो कि गैस मास्क लगाए हुए थे। june और सर जॉन तुरंत ही बंकर के अंदर जाकर उसके दरवाजे को लॉक कर देते हैं। june के पूछने पर सर जॉन उसे बताते हैं कि उन्हें बाहर से आती हुई सिंडी की आवाज़ सुनाई दी थी। june समझ जाती है कि सर जॉन अल्कोहलिक हैं और उन्हें बहुत समय से विस्की नहीं मिली है और इसी कारण उन्हें हेलुसिनेशन हो रहे थे। सर जॉन एक बार फिर से june से विस्की की मांग करते हैं। उन दोनों को ऊपर से आती हुई तेज आवाज़ें सुनाई देती है। एक आदमी उन लोगों से रेडियो पर कांटेक्ट करता है और उन लोगों को हैच का दरवाज़ा खोलने के लिए कहता है। june तुरंत ही रेडियो को ऑफ़ कर देती है। वो सर जॉन को ये भी बता देती है कि विस्की न पीने के कारण उन्हें हेल्यूसिनेशन हो रहे थे। june को भी सीलिंग से आती हुई आवाज़ें सुनाई देती है।
june ऊपर के हैच से गिरते हुए मलबे को देखती है और बोर्ड से उसे सील कर देती है।
थोड़े समय बाद ही सर जॉन को टॉर्चर चैम्बर से आती हुई एक आवाज़ सुनाई देती है। सर जॉन एक बार फिर से टॉर्चर चैम्बर के अंदर चले जाते हैं। उन्हें वहाँ पर सिंडी का घोस्ट दिखाई देता है। सिंडी सर जॉन को अपनी बॉडी ढूँढने के लिए कहती है। june एक बार फिर से सर जॉन के पास पहुँच जाती है और उन्हें वार्न करती है कि बार बार उस टॉर्चर रूम में जाना सही नहीं है। सर जॉन june से पूछते हैं कि क्या उसने रेडियो को चेक कर लिया था। june सर जॉन को कंफर्ट करती है और उन्हें बताती है कि वो लोग बंकर में बिल्कुल सेफ़ हैं। june टॉर्चर रूम के दरवाजे को लकड़ियों से सील कर देती है और वो सर june को रेस्ट करने के लिए कहती है। सर जॉन रेस्ट लेने के लिए चले जाते हैं। सर जॉन को नींद में बहुत ही बुरा सपना दिखाई देता है। उनको ऐसा लगता है कि उनको कोई मार रहा है। सर जॉन की अचानक से नींद खुल जाती है। वो बहुत ज़्यादा घबराए हुए थे। सर जॉन से सिंडी की घोस्ट एक बार फिर से अपनी बॉडी ढूँढने के लिए कहती है। सर जॉन टॉर्चर चैम्बर के दरवाजे से बोर्ड्स को हटाने की कोशिश करने लग जाते हैं। उनकी आवाजों से june की नींद खुल जाती है और june उनके पास आकर उनको सेडेटिव इंजेक्शन लगा देती है।
सर जॉन के उस दरवाजे को खोलने के कारण ऊपर से बीम नीचे गिर जाती है। june का पैर बीम के नीचे दब जाता है और सर जॉन बेहोश हो जाते हैं।
रेडियो पर एक बार फिर से उनको एक अजनबी की आवाज़ सुनाई देती है। वो उन लोगों को हैच का दरवाज़ा खोलने के लिए कहता है और उन लोगों को बताता है कि ये उसकी फाइनल वार्निंग है। सर जॉन की बेहोशी टूटती है। उन्हें जून अपने पास में ही बेहोश पड़ी हुई दिखाई देती है। सिंडी एक बार फिर से सर जॉन से अपनी बॉडी ढूँढने के लिए कहती है। सर जॉन जून की मदद करना चाहते थे, लेकिन सिंडी उन्हें कन्विंस कर लेती है कि जून की मदद बहुत लोग कर सकते हैं और वो अभी बिल्कुल सेफ़ है। सर जॉन एक बार फिर से टॉर्चर चैम्बर के अंदर चले जाते हैं और वो वहाँ पहुंचकर वहाँ की चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करने लग जाते हैं। जून होश में आ जाती है और वो सर जॉन को आवाज़ देती है, लेकिन सर जॉन जून की आवाज़ को इग्नोर कर देते हैं। सर जॉन को टॉर्चर रूम से कुछ एविडेंस मिल जाते हैं। उन एविडेंस से उनको पता चलता है कि सिंडी अपने बॉयफ्रेंड से मिलने के लिए उसके घर जा रही थी, जब टैडी ने उसे किडनैप कर लिया था। सर जॉन को वहीं से सिंडी के बॉयफ्रेंड के घर का मैप भी मिल जाता है। सर जॉन जून को बता देते हैं कि वो सिंडी की बॉडी को ढूँढने के लिए उसके बॉयफ्रेंड के घर की ओर जाने वाले हैं। जून सर जॉन को वार्न करती है कि बाहर जाना रेडिएशन के कारण बहुत ज़्यादा डेंजरस है। सर जॉन जून की इन बातों को नहीं मानते। वो जून को सेफर साइड पर रहने के लिए बहुत बातें सुना देते हैं। जून सर जॉन के सामने एक्सेप्ट करती है कि उसने न्यूक्लियर सर्वाइवल के बारे में पढ़ा हुआ था और उसे पता था कि कितने दिन बाद रेडिएशन की मात्रा सराउंडिंग्स में कम हो सकती है और इसीलिए उसने उस बोर्ड पर डेज के काउंटडाउन को लिखना शुरू किया था। सर जॉन जोन की बातों को इग्नोर करते हैं और वो जोन से वहीं पर रुकने के लिए कहकर सिंडी की बॉडी को ढूँढने के लिए बंकर से बाहर जाने लग जाते हैं। सर जॉन हैच के बाहर निकलते हैं। उन्हें वहीं पर पास में तीन आदमी दिखाई देते हैं, जो कि एक और हैच को खोद रहे थे। वो तीनों आदमी हैच को खोल लेते हैं। सर जॉन उन लोगों को देखकर उनके ऊपर गोलियाँ चला देते हैं। उनमें से दो आदमी मर जाते हैं और एक आदमी हैच से नीचे गिर जाता है। जून बंकर के अंदर थी। सर जॉन ये देखकर हैच की ओर दौड़ जाते हैं और तुरंत ही वहाँ पर गिर जाते हैं। उन्हें वहाँ पर बहुत सारे टैडी के विक्टिम्स के घोस्ट दिखाई देते हैं। थोड़ी देर बाद ही उनको रियलाइज़ होता है कि वो ज़ॉम्बीज को देख रहे थे। सर जून उन ज़ॉम्बीज को मारने लग जाते हैं। इधर वो आदमी जो कि हैच के अंदर गिर चुका था, वो जून को ढूँढने लग जाता है। जून के मिलते ही वो आदमी उसको गन पॉइंट पे ले लेता है। सर जॉन तब तक बंकर के अंदर आ जाते हैं। वो तुरंत ही उस आदमी को शूट कर देते हैं और जून को, जिसका पैर एक बीम के नीचे फंस गया था, उसे बाहर निकाल लेते हैं।
जून और सर जॉन को दीवार के गिरने के कारण उसके पीछे छिपा हुआ स्केलेटन दिखाई देने लग जाता है। वो स्केलेटन सिंडी का था।
सर जॉन सिंडी को उसका नेकलेस लौटा देते हैं, तभी सीलिंग से बहुत अजीब टाइप की आवाज़ें सुनाई देने लग जाती है। जून और सर जॉन दोनों ही हेजमेट सूट को पहन लेते हैं और वो दोनों हैच से होते हुए बंकर से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, तभी बंकर एक्सप्लोड हो जाता है और वो दोनों नीचे गिर कर सर जॉन की बेहोशी टूटती है।
बेहोश हो जाते हैं।
सर जॉन इस वक्त स्ट्रेंट के टावर के एक बेडरूम में थे। जून भी उस वक्त उनके पास ही थी। जून सर जॉन को बताती है कि उन लोगों ने रेडियो मैसेज को रिसीव कर लिया था और उनको बचाने के लिए वहाँ पर पहुँच गए थे। स्ट्रेंज सर जॉन के पास आता है और उन्हें अपनी कम्युनिटी के बारे में बताता है। स्ट्रेंज सर जॉन को अपनी कम्युनिटी ज्वाइन करने का ऑफ़र देता है।
सर जॉन स्ट्रैंड के ऑफर को रिफ्यूज कर देते हैं। स्ट्रैंड ने सबमरीन में मॉर्गन के साथ जो कुछ भी किया था, सर जॉन उसके बाद स्ट्रैंड से कोई भी संबंध नहीं रखना चाहते थे। स्ट्रैंड उन लोगों को बताता है कि उनके पास वहां रुकने के सिवा और कोई चॉइस नहीं है। सर जॉन स्ट्रैंड से पूछते हैं कि गैस मास्क पहने हुए आदमी कौन थे। स्ट्रैंड भी उन गैस मास्क वाले लोगों के बारे में नहीं जानता था। वो अंदाजा लगाता है कि वो स्टॉकर्स थे। स्ट्रैंड सर जॉन से स्टॉकर्स को ढूंढने में उनकी मदद मांगता है और उन्हें एक ड्रिंक ऑफर करता है, लेकिन सर जॉन स्ट्रैंड की दी हुई ड्रिंक को भी रिफ्यूज कर देते हैं। स्ट्रैंड के वहां से जाने के बाद june सर जॉन को टावर के बाहर मौजूद ज़ॉम्बीज को दिखाती है। टावर चारों तरफ से ज़ॉम्बीज से भरी हुई थी और उन लोगों का बाहर निकलना इम्पॉसिबल था। मॉर्गन भी सर जॉन के रेडियो मैसेज को सुन चुका था। वो उन लोगों के मैसेज को रिसीव करके बंकर तक पहुंच चुका था। मॉर्गन वहां पहुंचकर june और सर जॉन को ढूंढने लग जाता है। स्ट्रैंड मॉर्गन से रेडियो पर कांटेक्ट करता है और उसे बताता है कि सर जॉन और june टावर में है और सेफ है। स्ट्रैंड मॉर्गन का मजाक बनाता है और उसे कहता है कि वो एक लीडर के रूप में फेल हो चुका है और अब स्ट्रैंड अपने तरीके से लोगों की मदद करने की कोशिश कर रहा है। मॉर्गन स्ट्रैंड की बातों को सुनकर उसे वार्न करता है कि अगर स्ट्रैंड ने उन लोगों के दोस्तों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो वो उन्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा।